मोक्ष एवं ग्यान की नगरी के रूप में प्रुसिद गया जिला केशी के शेत्र में पूरी तरह से वर्षा पे आश्रित रहा है पारंपरिक रूप से गया जिला के किसान धान एवं गिहूं फसल चक्र को अपनाते रहे हैं परंथु धान गिहूं की फसल में ज्यादा सिचाई के पाने की आवशेक्ता होती है एवं लागत के अनुपात में आए बहुत कम प्राप्त होती है कालंतर में गया जिला नकसलवाद की चपेट में आ गया एवं यहां नकसली अवैद रूप से अफीम की खेती करने लगे बाजार परखंड के किसान बंजर जमीन एवं सिचाई के आभाव में धान गिहूं की खेती कर किसी परकार अपना जीवन यापन कर रहे थे ऐसे में 2021-22 में आत्मा गया ने जिला परशासन गया के सहयोग से बारा चट्टी, बांकी बाजार, इमाम गंज, गुरुआ एवं कोच परखंडों में 20-20 एकड के 5 कलस्टर सहित कुल 100 एकड में महिला किसानों के साथ लेमन ग्रास की खेती कराने हे तू प्रयास किया किसानों का समूग अठित कर राज्य के बाहर परसिक्षन के लिए सी मैप लखनों भेजा गया किसान गोश्ठी एवं किसान पाट शाला का आयुजन कर अस्थानी अस्तर पर परसिक्षन दिया गया आत्मा के पृत्साहन इवं परसिक्षन के फल सरूप यहां की महिलाओं ने लेमन ग्रास की खेती में वैज्ञानिक टक्निक से उत्साह पुर्वक शुरू किया शुरुवाती दोर में सीचाही की समस्या के समाधान के लिए इस प्रिंकलर परणाली को अपने खेत में लगवाए जिससे इनकी सीचाही की समस्या का समाधान हो गया आस्वन यंत्र के माध्यम से लेमन ग्रास की पत्तियों से तेल निकालने की प्रकिरिया शुरू की 12.80 प्रखंड के जैगीर पंचायत के अंजनिया टार गाउं की महिला किसान श्रिमती मंजु देवी ने लेमन ग्रास की खेती में अग्रणी भूमी का निभाई और अन्य महिला किसानों को लेमन ग्रास की खेती करने हितु प्रसाहिद भी किया आज महिलाएं लेमन ग्रास का तेल एक हजार से देड़ हजार उपे परती लीटर की दर से बेच रही हैं इन महिला किसानों को उद्यान निदेशाले गया से कनवरजिंस कर लेमन ग्रास के स्लिप उपला विकराए गए सिचाई विवस्था के रूप में स्प्रिंकलर सिचाई परणाली लगवाई गए साथ ही लेमन ग्रास की पत्तियों से तेल निकालने के लिए आस्वन यंत्र लगवाई गए किसानों को लेमन ग्रास का तेल निकालने के लिए वैबारियों से जोड़ कर विपढ़न की विवस्था की गई समय समय पर आत्मा गया एवं किरिशी विभाग के वैग्यानिक लिमन ग्रास के खेतों पर जाकर किसानों को तकनीक के साथ अच्छी खेती करने के लिए पुरसाहित करते हैं जिसके अंतरगत महिला किसानों की मांग पर लिमन ग्रास के तेल से बनने वाले उत्पाद, साबुन, सेनिटाइजर, फिनाइल आदी बनाने का परसिक्षन दिलवाना भी शामिल है महिला किसानों की मेनत और किर्श्व विभाग का सैयोग का फली है कि इनके द्वारा नर्वित उत्पादों को देखने बिहार के मानने मुख्यमंत्री श्री नितीश कुमार स्वैम उनके गाउं पहुँचे और लिमन ग्रास की खेती का निरिक्षन किया और लिमन ग्रास के तेल से बने उत्पादों को देख किसानों के मनुबल को बढ़ाया आज यहां के किसान आत्म निर्भर होने के साथ साथ दूसरे किसानों के लिए भी प्रेड़ना का श्रूद बन गए हैं आत्मा गया के प्रयासों से किश्व विभाग एवं जिला परशासन गया के सहयोग से किसान परतिये कड़ असी हजार से एक लाख रुपे की शुद आय प्राप्त कर रहे हैं और धीरे धीरे नकसलवाद एवं बंजर भूमी की समस्या से मुक्त हो रहे हैं